हेलो एवरीवन यहां रोशन वेलकम बेग तो माई चाइनल तोड़े वी विल टॉक अबाउट टेन्स इत्मिंस काल आज हम लोग क्या चीज के बारे में पढ़ेंगे टेन्स के बारे में देर थ्री टैप्स नंबर वान प्रिजेंट नंबर टू पास्ट नंबर थ्री फ्यू अगर लास्ट में हमारा गाह आता है तो वो चीज हमारा फ्यूचर में आएगा यहां पर कुछ पिक्चर से पिक्चर के तुरू आप लोग समझने की कोशिस करोगे यहां पर एक व्यक्ति है जिसका नाम क्या है टेन्स इसके तीन बेटे हैं यह बड़ा वाला बेटा है जि अब यह तीनों के शादी होती है ना तीनों भाई का चार चार बच्चे होते हैं इसके भी चार बच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् ये तीनों उसके बेटे हैं तीनों का चाचार बच्चे रहते हैं तो देखो उनका नाम क्या है एक का नाम रता है present indefinite, दुसरे का नाम रता है present continuous, तीसरे का नाम रता है present perfect, चोथे का नाम रता है present perfect continuous फिर वेसे ही दूसरा जो लड़का रते जिसकी शादी हो गई रती है उसके भी चार बच्चे रते उसका क्या नाम रता है past indefinite, past continuous, past perfect और past perfect continuous उसकी बात तीसरा रहता है तीसरे के बच्चे का नाम क्या रहता है future indefinite, future continuous, future perfect और last है future perfect continuous So, today we will talk about simple present tense तो आज हम लोग किसकी बारे बात करेंगे simple present tense यानि कि present indefinite tense की बारे माला आज हम लोग पढ़ेंगे और उसको समझने की कोशिस करेंगे कि present indefinite या simple present tense किसे कहेंगे Do you know when do we use simple present tense? क्या आपको पता है कि simple present tense का use उसका जो परियोग होता है न वो हम लोग कहां करते है नमबर वान एक्शन हापन रेगुलरली नमबर टू जैनल ट्रोट नमबर त्री थोर्ट्स फिलिग और ओपेनियन नमबर वान एक्शन डेट हापन रेगुलरली और एक्शंपर आई गो टू जीन आवरेडे देखें यहाँ पर कुछ ऐसे एक्टिविटी होती है जिसे कि बहुत सारे हम लोग एक्शन करते हैं जो हमारा जितना भी एक्शन होता है न वो सारा हमारा प्रिजेंट में आता है आप लोग ध्यान में रखोगे कि वो जितना भी हम लोग एक्शन करते हैं जो भी एक्टिविटी करते हैं वो सारा हमारा प्रिजेंट टाइम में होता है यानि कि प्रिजेंट में क्या जो चल रहा है और पास्ट किसे करते हैं जो बीत चुका है जैसे कि आप लोगों ने क् एक्टिविटी करते हैं वो सारे एक्टिविटी हमारा सिंपल प्रिजेंट में आता है नमबर टू है कि फैट्स एंड जेनल टूथ कुछ ऐसी फैक्ट्स होती है जो हमारा सच होता है वह जंपन यू और फिट कोई कहता है न आप लोग स्वस्थ हो आप अच्छे हो आप क्या हो बिमार हो अप फिट हो तो कुछ सच्छाही होती है मतब्द वास्थों में वह क्या होता है वह तो तो हरता है तो वह चीज हमारा क्या चीज़ होगा। वह हमारे सिंपल प्रिजेंट में आएगा नमबर थर्ड है थर्ड फिलिंग और उपेनियन जैसे कि मालो कोई किसी का उपेनियन है या किसी का फिलिंग है जो भी सुचता हो तो यहाँ पर एक एग्जांपल मैंने दिया है My friend thinks that I'm healthy जैसे मालो की मेरी friend है या मेरा दोस्त है वो क्या सोचता है कि मैं क्या हूँ स्वस्त हूँ तो वो भी हमारा क्या है simple present में आएगा तो यह तीन चीज आप लोग याद रखोगे simple present किसे कहेंगे We often use sentence to talk about accent that happened in the present moment Such sentence are said to be in the simple present tense अब यहाँ पर कुछ मैंने जांपल दिया है जैसे देखिए यहाँ पर I you we they इसके साथ मैंने क्या use किया है walk, watch, go इसे मैंने एस याईएस नहीं लगाया है लेकिं यहाँ पर दिखिए he, see, eat इसके साथ मैंने क्या लगाया यहाँ पर एस लगाया यहाँ पर आपका इस लगा है अलाश्ट में भी हमारा इस लगा है तो वेटा इससे पहले भी मैंने बताया था कि जैसे कि A, C, A, E, A, C या जो भी है I, A, E, A, S इसका हम लोग यूज कहां करते हैं यह हम लोग इसका यूज थर्ड परसन के साथ ही यूज करते हैं अथर्ड परसन में भी हमारा क्या होता है ही, सी, इत या कोई भी हमारा नेमिंग वर्ड होता है जो हमारा सिंगलर होता है जो सिफ एक होता है उसके साथ हम लोग A, C, A, E, S, Y, A, A, S का हम लोग यूज करते हैं जो हमारे फर्स्ट परसन होते हैं और सिकेंड परसन होते हैं और जो भी हमारे फुलरल होते हैं उसके साथ हम लोग AC या ES का योज बिल्कुल नहीं करते हैं ते एक चीज याद रखोगे कि simple present tense अब कैसे पाचान करोगे जैसे कि कोई भी sentence है na simple में यही कहा जाता है कि कोई भी tense है उसके last में ता है, ती है, ते है यह आता है उससे हम क्या कहेंगे simple present tense कहेंगे जैसे का माल लोगे que ram ram खाता है ठीक है ram हमारा क्या है Ram हमारा singular है तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे ram यहाँ पर खाना की English क्या होता है eat अब याद रखोगे कि यह हमारा ram है singular है तो पता है कि जब हमारा singular है तो वहाँ पर हमág एस या एस हम लोग करते हैं क्या लगाईगे क्योंकिमि यहाँ पर हमारा किया है इधे इसलिए यहाँ पर एस लगाली कुछ जगा हम लोग में एस एड और चया अपको यह भी थह करेंगे सिंगलर के तरह बोर्फ के साथ हम lawsuits लगाते हैं हम जो भी हमारे मेन वर्व होता हैं वहाँ पर लगाते हैं अगर हमारे वही चीज पुल्रल आजाएगा तो हम ACIS का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे जैसे कि देखिए यहाँ पर दिया है न I, I हमारे क्या है? First person तो इसके साथ कहीं भी लगेगा कहीं ACIS नहीं लगेगा या U आजाए इसके साथ भी ACIS नहीं लगेगा V आजाए इसके साथ भी नहीं लगेगा D आजाए इसके साथ भी नहीं लगेगा क्योंकि यह सारा क्या है? हमारे कुछ हमारे first person है second person है और कुछ हमारे plural है ते इसमें हमारे वो चीच नहीं आएंगे लेकिन ही C, E ये जो है ये हमारा third person है इसलिए इसके साथ S लगेगा कहीं Yes लगा है ये चीच हमारा ये जोगा यहाँ पे देखिए fix यहाँ पे क्या है X आया ना यहाँ पे क्या है go last में क्या है O यहाँ पे क्या है watch last में क्या है SH आया watch यहाँ पे क्या रहा है CH आ रहा है तक कहीं भी आपका X, O, SH, CH अगर मिलेगा तो वहाँ आप लोग क्या यूज़ करोगे E, S यूज़ करोगे पता चल गया यानि कि S का हम लोग यूज़ कहा करेंगे if it is a singular noun we usually add S ठीक है कहीं पे भी हमारा singular noun हो या pronoun हो तो वहाँ पे हम S का यूज़ करेंगे और कहां पे आप लोग E, S का यूज़ करोगे for verbs ending with O, S, CH, SH, X वहाँ पे आप लोग क्या करोगे E, S का यूज़ करोगे अब यहाँ पे देखिए fly, यहाँ पे last में क्या आया Y, इसमें जो भी हमारे words होते है न उसके last वाला letter पावलो ध्याव देते है cry है, last में क्या है Y study है, last में क्या है Y try, last में क्या है Y यानि कि अगर last में Y आता है तो Y के जगह पे हम I, E, S तो लगाते हैं लेकिन किस जगह पे हम I, E, S लगाते हैं तो यह चीज़ आप लोग समझने के कोशिज करोगे for verb ending with consonant plus Y we are replacing Y with I and add E, S यानि कि कभी भी अगर Y से पहले अगर आपका consonant आता है ठीके, कोई भी consonant जैसे कि यहाँ पे देखिए अगर Y से पहले अगर consonant आएगा 27 होते हैं अब आधे हमारे कितने हुते हैं 26 यह दोनों का है Fest करोगे पहले हमारे tolerance 21 होते है तो Y से पहले कोई भी हमारा consonant अगर आता है तो हम Y को हटा देते हैं और Y को हटाने के बाद हम लोग I, E, E, S का यूज करते हैं लेकिन y से पहले अगर कोई भी वावेल आता है जैसे कि two y ठीक है तो यह y से पहले हमारा क्या आया वावेल आया ना तो जब हमारे y से पहले अगर वावेल आएगा तो वहाँ पर हम लोग क्या लगाएंगे s लगाएंगे for verb ending with वावेल why we add as to the verb जो भी हमारे verb होंगे उसमें हम लोग सिफ एस लगादेंगे यानि कि बवा है ना तीसरे सिफ हम लोग एस लगादेंगे क्यों लगाएंगे क्योंकि y से पहले हमारा वावेल है ओके to sum up the form of the tense यहाँ पर देख सकते हैं वही चीज़े आई यू वी दे जिसे कि मैं टहलता हूँ तुम टहलते हो या हम लोग टहलते हैं या वो टहलते हैं यह भी हो सकता है या आप बोल सकते हो कि यू बाच तुम देखते हो मैं देखता हूँ हम लोग देखते हैं या वे देखते हैं यह सारे हमारे क्या है फर्श परसन भी आ रहा है, सिकेंड परसन भी आ रहा है, और हमारे पुलल भी आ रहा है, यानि कि दे, तो इसके साथ हम लोग या इस का यूज करते हैं, आप लोग को पता चल गया, कि एस हम कहां लगाएंगे, इस कहां लगाएंगे, आ इस कहां लगाएंगे, और इस कहां लगाते हैं, जिसे य से पहले अगर बताएंगे, य से पहले अगर वावे लाएगा, तो वहाँ आप क्या लगाऊगे, एस लग तो वहाँ पर हम लोग एस लगाते हैं और और तो सारा आपको पता चल गया दिखिए हाव डिवी फॉर्म दप्रिजेंट सिंपल कैसे हम लोग इसको पहचाने के कोचिस करेंगे इसका नियम क्या इसका फॉर्मूला क्या है देखिए यह हमारा क्या है फॉर्मूला है ठीके ना पहले हम लोगाएंगे सब्जेक उसके बाद वर्ण उसके ठर्ड हमारा क्या होता है अब्जेक्ट सब्जेक्ट हम किसे करते हैं कोई भी कारे करने वाला है वह हमारा सब्जेक्ट होता है अब वर्ण जो भी हमारे कारे हो रहे है और अब्जेक्ट ज I. I हमारा क्या है? 1st person है. इसके साथ हôm ACIS नहीं लगाएंगे. पीना के क्या होता है? और drink हमारा क्या हो गया? वर्ब हो गया. मैं क्या पीता हूँ? कौफी पीता हूँ ना तो कौफी हमारा क्या हो गया? अबजेक्ट हो गया. त्यानिकि I है, इसलिए ये first person, second person या कोई भी हमारा plural हो तो उसके साथ हम वर्व में ACIS का यूज नहीं करेंगे तो इसलिए यहाँ पे हमारा ACIS का यूज नहीं हुआ है क्यों? क्यों कि I हमारा special person है अब यहाँ पे देखिएगा I, I हमारा special person है न इसलिए play में हमारा ACIS नहीं लगएगा I play the piano यानि कि मैं piano बजाता हूं ठीक? You play the piano तू प्यानो बजाते हो He, see अब यहाँ पे देखिए वो प्यानो बजाता है या वो प्यानो बजाती है We, हम लोग प्यानो बजाते हैं They, play the piano वे लोग प्यानो बजाते हैं ये चीज़ हमारा क्या हो गया, पिल्डल हो गया, ये भी हमारा क्या है, यानि कि फर्स पर्सन है, ये हमारा सिकेंड पर्सन है, तो इसके साथ हम लोग A, C या, E, S का योज नहीं करेंगे, तो इसलिए ये हमारा प्ले हो गया, ये भी प्ले हो गया, ये भी प्ले हो गया, ये यहाँ पर हमने place क्यों यूज किया है क्योंकि यह ही c जो है यह हमारा singular है और उसके बाद यह हमारे third person में आते हैं तो इसलिए यहाँ पर हमारा as या yes का यूज हुआ है तो यहाँ पर हमने क्या लेगा है क्योंकि y के पहले अब यहाँ पर देखिएगा इस y को replace करके हम लोग i, yes का यूज किये होते है how do we form the present simple negative अब देखो हम लोग इसका ना negative भी बनाते हैं तो negative आपने बहुत सारे sentence में देखा होगा कि कुछ जगा पर does not का यूज होता है या हम इसको बोल सकते है doesn't बोल सकते हैं उसके बाद do not होता है या don't बोलो तो इसमें हमारा क्या होता है जब भी हम negative बनाते हैं तो इसमें हमारा subject होता है उसके बाद do not या does not जो भी होता है इसको लगाएंगे उसके बाद verb लगाएंगे और उसके बाद हम object लगाते हैं तो सबसे पहले हम subject ढूंडेंगे कौन वो उस कारे को कर रहा है जैसे कि मालो कि add-on does not like the doctor add-on जो है वो doctor को पसंद नहीं करता है तो इसमें कौन नहीं पसंद करता है add-on ना तो यह हमारा क्या हो गया subject और यह हमारा क्या है subject जो है यह हमारा singular है इसलिए यहाँ पर does not का यूज हो जाएगा और क्या अरू इसमें वर्ब ढूंडो देखो क्या कुछ ऐसी action हो रही है तो like, like में जो होता है पसंद करना ठीक है, last time हम बताये थे ना अगर किसी भी word का अगर ना आ रहा है खाना, पीना, सोना, पसंद करना, नफरत करना last मिलना आएगा, वो चीज हमारा वर्ब हो जाएगा यहाँ पर क्या हो गया, like हमारा वर्ब हो गया अब इसमें object देखिए कि क्या चीज़ वो पसंद नहीं कर रहा है किसको नहीं पसंद कर रहा है, तो doctor को ना यहाँ पर negative में हम लोग change करेंगे, कैसे इसको negative में change होगा जैसे कि I do, ठीके, I, I के साथ हम, यह क्या है जैसे कि हम लोग negative हम लोग use करते हैं, तो doesn't use होता है या do not का यूज होता है, तो यह पता है अपको employer के साथ हम लोग हमेसा do not का यूज करते हैं और singular के साथ हम लोग सिर्फ does not का यूज करते हैं तो यहाँ पे हमारा I क्या है? I हमारा special person है तो इसलिए यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे? not और यहाँ पे हमारा do हो गया है यहाँ पे negative बनाने के लिए हम जो भी sentence हो, singular हो या plural हो उसके साथ हम लोग not का यूज करेंगे देखिए यहाँ पे, यह सभी जगा पे हमारा क्या लगेगा? not लगेगा जैसे I do not play the piano मैं प्यानो नहीं बजाता हूँ तुम प्यानो नहीं बजाते हो वो प्यानो नहीं बजाता है या वो प्यानो नहीं बजाती है या हम लोग प्यानो नहीं बजाते हैं वे लोग प्यानो नहीं बजाते हैं इसमें अंतर क्या है? कि जहाँ पे हमारा first person, second person अब puller यह जो भी आएगा तो उसके साथ हम लोग do का यूज करेंगे अज जहाँ पे हमारा singular होगा, third person होगा वहाँ पे हम लोग doesn't का यूज करेंगे इसको हम लोग auxiliary भी वर्प करते हैं या तो auxiliary भी वर्प को हो या आप helping भी कह सकते हो तो जब हम लोग negative बनाते हैं तो do not या does not का यूज करते हैं does not singular के साथ do not puller के साथ how do we form the present simple integrative आप देखो integrative बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं does not do not को सबसे पहले हम लोग यूज करते हैं sentence की सबसे पहले हम लोग यूज करते हैं जैसे कि यहाँ पर देखिए पहले हम लोग उसका formula है आपका do उसके बद सब्जेक, वर्फ और हमारा object यह हमारा क्या है यह हमारा फॉर्मूला है जैसे कि do elephant eat grass? यहाँ पर देखिए तो क्या लगेगा? क्या पर लगेगा दो लगेगा क्योंकि यह हमारे слब ग्रल सी झालिव हमारे यहां पर दो अब दो टो क्या हाथी होती है हाथिया जो होती है, यहां पर इस वह à जाएगा है क्या हाथ यह खाती है तो do it's eat grass do it's grass यहांआप देखो do I play the piano इसमें यह होता है कि जो भी इंटोगेटिव होता है वह लास्ट में हमारा क्या होता है question mark लगता है यह छीज का हमारा क्या है इंटोगेटिव का है यू के साथ, यू भी हमारा second person है, इसलिए इसके साथ भी do का use जो करेंगे, वो पहले हो जाएगा, he, c के साथ हम लोग डच का use करेंगे, ये सबसे पहले होगा, v के साथ do use करेंगे, ये सबसे पहले होगा, d के साथ do का use करेंगे, ये भी हमारा सबसे पहले होगा, तो जो भी हम intuitive बनाते हैं तो उसका जो हमारा helping वर्व होता है auxiliary वर्व होता है उसको सबसे पहले लिखते हैं उसके बाद हम subject लिखेंगे उसके बाद verb लिखेंगे और last में हम लोग क्या लिखते हैं object लिखते हैं अब यहाँ पर देखो Jim talks a lot Jim जो है वो बहुत ज़्यादा बात करता है Jim हमारा क्या है similar है और इसमें वो क्या कर रहा है बात कर रहा है यानि कि बाते करता है बहुत ज़्यादा बाते करता है तो बात करना के क्या होता है talk होता है लेकिन यह हमारा similar है इसलिए यह हमारा क्या लग गया एस लग गया, तो यह क्या है, आपका simple present tense है, simple present tense, the simple present tense is used to the express, a virtual action, a general tool example, यहाँ पर देखो, C drinks coffee, वो coffee पीती है, C हमारा क्या हो गया, singular है, यानि कि यह हमारा subject है, यह हमारा verb है, और यह हमारा object है, और subject हमारा क्या है, singular है, ठीक है, तो यह हमारा subject हो गया, singular है, इसलिए हम यहाँ पर verb जो होगा, वो उसमें हमारा S लग गया है, और यह हमारा object है, coffee, यहाँ पर यह आ गया, सूरी जो होता है वो इस्ट की तरफ क्या होता है उगता है न यहाँ पर सन सन हमारा क्या है सब्जेक्ट है राजस क्या है वर्भ है इन दा इस्ट क्या है यह हमारा अब्जेक्ट है यानि कि कौन उगता है तो सूर्यम क्या करता है उगता है वर्भ हो गया कहां उगता है subject, जो है, वो हमारा singular है, इसलिए यहाँ पे हमारा क्या हो गया, क्या लगा, S लगा, rise की spilling क्या होता है, R, I, S, E, तिसलिए यहाँ पे हमारा S आइड हो जाएगा, next, I read, मैं पढ़ती हूँ, या मैं पढ़ता हूँ, I हमारे क्या है, first person है, इसलिए यहाँ पे जो भी हमारा वर्भ होगा, उसमें हम S, E, I, E, S, नहीं लगाएंगे, अब आपको पता चल गया, कि Simple Presentance किसे कहते हैं, Simple Presentance उसे कहते हैं, जिसके last में ता है, ती है, ते है, आता है, उसे Simple Presentance कहेंगे, जैसे कि राम दौडता है, राम रांस, वे लोग दौडते हैं, तो आप इस चीज को ध्यान में रखेंगे, थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो, बाबाई एंट टेक क्या,